अभी हमने क्रिस्टलीय और अक्रिस्टलीय ठोसों के गुणों को जाना। वैसे देखा जाए तो अधिकांश ठोस क्रिस्टलीय प्रकृति के ही होते हैं, जैसे कि धातुएँ, सोना, चांदी या लोहा, या फिर अधातुएँ जैसे कि सल्फर, आयोडीन, फास्फोरस, या फिर कुछ यौगिक जैसे कि सोडियम क्लोराइड या फिर सीजियम क्लोराइड या नेप्थलीन। ये सभी क्रिस्टलीय ठोस ही हैं। लेकिन इनमें भी हम देखें तो इनके गुणों में पर्याप्त विविधता देखने को मिलती है। इन विभिन्न प्रकार के क्रिस्टलीय ठोसों में उनके अवयवी कणों के बीच पाए जाने वाले अंतर आणविक आबंधों के आधार पर या अंतर आणविक बलों के आधार पर इन्हें पुनः वर्गीकृत किया जाता है। तो आइए जानते हैं क्रिस्टलीय ठोसों का वर्गीकरण। क्रिस्टलीय ठोसों को मुख्य रूप से चार वर्गों में बांटा गया है। सबसे पहले आणविक ठोस, फिर आयनिक ठोस, फिर तीसरा है धात्विक ठोस और चौथा है सहसंयोजक ठोस। सबसे पहले जानते हैं आणविक ठोसों को। जैसे कि नाम से ही स्पष्ट है, आणविक ठोसों के जो अवयवी कण होते हैं वो अणु होते हैं। अब अणु भी अध्रुवीय प्रकृति के भी हो सकते हैं, ध्रुवीय प्रकृति के भी हो सकते हैं, या फिर हाइड्रोजन बंध वाले अणु भी हो सकते हैं। इनके आधार पर हम आणविक ठोसों को पुनः तीन वर्गों में बांटते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं अध्रुवीय आणविक ठोस। इस प्रकार के जो ठोस होते हैं उनके अवयवी कण अध्रुवीय प्रकृति के होते हैं, जैसे कि निम्न ताप पर अक्रिय गैसें, हीलियम, नियॉन, या फिर अध्रुवीय सहसंयोजक अणु जैसे कि क्लोरीन, आयोडीन या हाइड्रोजन। चूँकि इनके अणु अध्रुवीय प्रकृति के होते हैं, इसलिए इनके बीच दुर्बल आकर्षण बल पाया जाता है। सामान्यतः देखा जाए तो लंदन फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या फिर परिक्षेपण बल इनके बीच पाया जाता है और यही वजह है कि ये काफ़ी मुलायम होते हैं तथा सामान्य ताप पर ये ठोस अवस्था में नहीं मिलते। ये सामान्य ताप पर द्रव या फिर गैसीय अवस्था में मिलते हैं। आप देखेंगे कि हाइड्रोजन, क्लोरीन ये सभी गैसें ही होती हैं। ये विद्युत के अचालक होते हैं।
दूसरे प्रकार के आणविक ठोस हैं ध्रुवीय आणविक ठोस। इनके अवयवी कण ध्रुवीय प्रकृति के होते हैं क्योंकि इनके मध्य इनकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में अंतर होता है। जैसे कि ये एच सी एल की बात करें हम, या सल्फर डाइऑक्साइड या फिर अमोनिया। चूँकि इनमें ध्रुवता होती है अतः इनके अणुओं के मध्य द्विध्रुव द्विध्रुव आकर्षण बल पाया जाता है, जिससे ये आपस में ज़्यादा मजबूती से बंधे हुए होते हैं। वैसे तो ये भी ठोस मुलायम होते हैं तथा इनके गलनांक भी कम होते हैं, लेकिन अध्रुवीय आणविक ठोसों की तुलना में अधिक होते हैं। साथ ही साथ ये भी विद्युत के अचालक होते हैं और सामान्य ताप एवं दाब पर द्रव अथवा गैसीय अवस्था में ही मिलते हैं। जैसे कि आपका ठोस एच सी एल इसके अंतर्गत या ठोस अमोनिया, इस प्रकार के ठोसों के उदाहरण हैं। तीसरे प्रकार के आणविक ठोस होते हैं हाइड्रोजन बंधित आणविक ठोस। जैसे कि हम जानते हैं हाइड्रोजन बंध ऐसे अणुओं में पाया जाता है जिसमें कि हाइड्रोजन के अलावा फ्लोरीन, ऑक्सीजन अथवा नाइट्रोजन उपस्थित होते हैं और चूंकि इनकी ध्रुवता में अंतर होता है और इसलिए इनमें जो विभिन्न ध्रुवीय अणु होते हैं वो आपस में हाइड्रोजन बंध के द्वारा बंधे हुए होते हैं। इस प्रकार का बहुत अच्छा उदाहरण बर्फ है, जिसमें कि हम देखें कि ऑक्सीजन पर नेगेटिव चार्ज होता है तथा हाइड्रोजन पर पॉजिटिव चार्ज होता है और इस तरह से विभिन्न जल के अणु आपस में हाइड्रोजन बंध के द्वारा जुड़कर संगुणित अवस्था में, ठोस अवस्था में पाए जाते हैं। ये भी विद्युत के कुचालक होते हैं, लेकिन सामान्य ताप पर ये या तो द्रव अवस्था में या फिर मुलायम ठोस के रूप में मिलते हैं। तो ये हैं सभी आणविक ठोसों के विभिन्न प्रकार। आइए अब हम जानते हैं दूसरे प्रकार के क्रिस्टलीय ठोस, आयनिक ठोस। आयनिक ठोसों के अवयवी कण आयन होते हैं, जैसे कि आप जानते हैं sodium chloride. Sodium chloride sodium आयनों और क्लोराइड आयनों से मिलकर बना होता है। चूंकि ये आयन है इसलिए इनके मध्य प्रबल स्थिर वैद्युत आकर्षण बल पाया जाता है और इसी वजह से ये काफ़ी मजबूती से आपस में बंधे हुए होते हैं। इसी वजह से इनके गलनांक तथा क्वथनांक भी उच्च होते हैं।
यदि हम देखें तो ये कठोर और भंगुर प्रकृति के होते हैं। साथ ही ये ठोस अवस्था में ये विद्युत का चालन नहीं करते हैं, क्योंकि इस अवस्था में इनके आयन स्वतंत्र नहीं होते हैं। लेकिन जैसे ही इन्हें जल में घोल दिया जाता है, इनके आयन संचलन हेतु स्वतंत्र हो जाते हैं और इसलिए ये विलयन अवस्था में विद्युत का चालन करते हैं। तीसरे प्रकार के क्रिस्टलीय ठोस हैं धात्विक ठोस। यदि हम धातुओं की संरचना देखें तो हम पाएंगे कि धात्विक क्रिस्टल में विभिन्न धनायन एक निश्चित स्थान में व्यवस्थित रहते हैं, जबकि इलेक्ट्रॉन्स इन धनायनों के क्रिस्टल जालक के बीच-बीच में प्रवाह के लिए स्वतंत्र होते हैं। इनमें इलेक्ट्रॉनों का स्वतंत्र प्रवाह पाया जाता है और यही वजह है कि धातुएं, जो कि धातुओं को विद्युत तथा ऊष्मीय रूप से चालक बनाने के लिए जिम्मेदार होता है। यदि इन धातुओं को, अ, विद्युतीय क्षेत्र में रखा जाता है तो ये इलेक्ट्रॉन धनायनों के नेटवर्क के बीच लगातार सतत प्रवाह करते रहते हैं और इसी तरह से यदि इन्हें एक सिरे पर ऊष्मा दी जाती है तो ये इलेक्ट्रॉन उस ऊष्मा को संपूर्ण क्रिस्टल जालक में समान रूप से विस्तारित कर देते हैं और इस तरह ये इसे विद्युत तथा ऊष्मीय रूप से चालक बनाते हैं। इसके अलावा धात्विक क्रिस्टलों में अन्य गुण जैसे कि इनके रंग तथा चुंबकीय प्रकृति भी पाई जाती है, जो भी इनके मुक्त इलेक्ट्रॉनों की वजह से होती है। इसके अलावा धातुएं आघातवर्धनी भी होती हैं और तन्य भी होती हैं। आइए अब जानते हैं क्रिस्टलीय ठोसों के चौथे प्रकार यानी कि सहसंयोजक ठोसों को। प्रायः अधात्विक ठोस इसके अंतर्गत आते हैं, जिनमें कि विस्तृत अनेक रूपता देखने को मिलती है और ये अनेक रूपता पूरे क्रिस्टल जालक में इनके निकटवर्ती परमाणुओं के बीच सहसंयोजक बंध के पाए जाने की वजह से होती है। चूँकि सहसंयोजक बंध प्रबल तथा दिशात्मक प्रकृति के होते हैं, यही वजह है कि सहसंयोजक यौगिक काफी कठोर तथा भंगुर प्रकृति के होते हैं तथा इनके गलनांक एवं क्वथनांक भी काफी उच्च होते हैं। कभी-कभी ये अपने गलनांक के पहले ही अपघटित भी हो जाते हैं। इस प्रकार के ठोसों का उदाहरण है हीरा या फिर सिलिकॉन के कार्बाइड। इन्हीं का एक और उदाहरण है ग्रेफाइट।
लेकिन जो गुणों में इन सभी से बिल्कुल अलग है और इसकी जो भिन्नता है वह इसकी संरचना की वजह से है। यदि हम ग्रेफाइट की संरचना को देखें तो हम पाएँगे कि इसमें कार्बन की लेयर पाई जाती है, कार्बन की परतें पाई जाती हैं, जिसमें कि कार्बन की चार संयोजकताओं में से तीन संयोजकताएँ तो एक ही तल पर तीन भिन्न-भिन्न कार्बनों के द्वारा पूरी होती हैं, जबकि इसकी जो चौथी संयोजकता का जो चौथा इलेक्ट्रॉन होता है वह इन परतों के बीच स्वतंत्र संचलन के लिए या फ्री घूमने के लिए स्वतंत्र होता है। और यह जो स्वतंत्र मुक्त इलेक्ट्रॉन है वही ग्रेफाइट को विद्युतीय रूप से सुचालक बनाता है। और चूँकि ये परतें एक दूसरे पर सरक सकती हैं, इसीलिए इनको परतों में तोड़ना आसान होता है, जिसकी वजह से ग्रेफाइट काफ़ी मुलायम तथा चिकना होता है।